हेलो जी, गुड मॉर्निंग, राम राम, नमस्ते। कैसे हो आप सब? आप सबका स्वागत है आपके अपने SonirajRealvlogs channel पर। और जी मॉर्निंग आठ बजे से ब्लॉग की स्टार्टिंग करी है, तो आप सबका स्वागत है न्यू ब्लॉग में। और आज है दूसरा नवरात्रा, तो जय माता दी। और ये मैं सुबह उठ के नहा के और भाई आ गई हूँ कान्हा जी को नवाने। तो ठाकुर जी को नवा देती हूँ, फिर बाकी काम में लग जाती हूँ ना। तो ठाकुर जी नवाने के लिए लेट हो जाते हैं, तो मैंने सारे उतार दिया है श्रृंगार जो था और बाल वगैरह। तो फिर ये मैंने दही ली है नवाने के लिए, पांच चीज़ें ली है, दही, कच्चा दूध, शहद और पानी, गंगा जल। तो इन पांच चीज़ों से नवाती हूँ। और जी माखन मिश्री या तुलसी ऐसे मतलब लेते हैं तो उनका भोग लगाती हूँ, लेकिन मैं भोग लगाऊंगी जो मैं खाऊंगी उसी चीज़ का, क्योंकि मेरे फास्ट है ना, नवरात्रि चल रहे हैं जैसा कि आपको पता है सभी को। और जी अब नौ दिन पहनूंगी साड़ी, तो डेली व्लॉग साड़ी में आएंगे। कल का व्लॉग भी साड़ी में था और आज ये मैंने पहनी है ये पैरेट कलर की जो साड़ी है, इसमें ये मेरा दूसरा व्लॉग है, एक व्लॉग पहले आ चुका है। तो मैंने अभी पहले दही और शहद से अच्छे से मसल के मतलब कान्हा जी को नवाया है, फिर कच्चा दूध से, और फिर ये मैंने पानी डाल रही हूँ, मतलब पानी से नवा रही हूँ। और जी आप गंगा जल से देखो, मेरे को इतना ज़्यादा पता नहीं है, बेकार में मैं झूठ बोलूँ आपको, भाई अपनी झूठी तारीफ़ नहीं करनी चाहिए। जितना मेरे को आता है मैं उतना ही आपको बता रही हूँ, मैं ऐसे ही करती हूँ। तो ये मैंने अब लंगोट पहना रही हूँ। अब मैं ठाकुर जी को पहनाऊंगी कपड़े और करूँगी पूरा श्रृंगार। तो ये मैंने ड्रेस सारी फैला कर रख दी है और इनमें से छाट रही थी कि कौन सी ड्रेस पहनाऊँ। तो ये मैंने रेड कलर की प्यारी लगी, फिर मैंने रेड कलर की पहना दी है। और ये ब्लैक वाली है ना जो, ये एक बार पहनाई है। इनमें चार पांच ड्रेस तो नई है और बाकी सारी पुरानी है। तो जी मैंने लगा दिए हैं बाल और हार भी पहना दिया, अब मुकुट पहना रही हूँ। और ये देखो मेरे कान्हा जी कैसे लग रहे हैं, ठाकुर जी हो गए हैं तैयार। तो मैं भी तैयार हूँ और मेरे कान्हा जी भी तैयार हैं। और मैं कपड़े अब सारे उठा के रख देती हूँ। जैसे मैं अपनी अलमारी को सारी फैला के रख देती हूँ ना, जब भी नहाती हूँ ये साड़ी पहनूँ या वो सूट पहनूँ, तो मेरी समझ में नहीं आते हैं कि मैं कौन से कपड़े पहनूँ। ऐसे ही मेरे मेरे मतलब कन्हैया जी के लिए हैं, मैं सारे रख लेती हूँ ड्रेस जितनी भी है और फिर उनमें से छांट के पहनाती हूँ। तो जी अब कर लेते हैं पूजा। और टॉवल को सुखा देती हूँ यहाँ पे, सूख जाएगा फिर मंदिर में रख दूँगी, नज़र ना लग जाए। तो आप किस टाइम पूजा करते हो? टाइम देखो सुबह ही होता है पूजा का, सुबह सुबह कर लेते हैं, अच्छा होता है सुबह का टाइम।
और फिर मैं आ गई थी किचन में, तो ठाकुर जी के जो भोग के बर्तन थे ना वे ही साफ कर रही थी, अलग से कर देती हूँ मैं पहले, और बाद में हमारे भी बर्तन पड़े हैं सिंक में, तो वो सुबह बच्चों के लिए ब्रेड वगैरह सेके थे वही रखे हैं। एक बेटा गया है स्कूल तो उसके लिए सेक दिए हैं, वीर अभी नहीं गया तो उसका कल आएगा रिजल्ट, इसलिए उसकी छुट्टी पड़ रही है, उसके लिए थोड़ा सा लेट बनाऊंगी। तो पहले मैंने ये अलग बर्तन साफ करके कान्हा जी के रखे हैं और अपने भी कर दिए हैं। तो जी पूजा करके आई हूँ और बाकी के कुछ काम हो गए हैं, कुछ रह रहे हैं, जो भी रह रहे हैं वो आपको दिखाऊंगी सब। और अब मैं बनाऊंगी वीर के लिए पराठे, तो चालू कर दिए हैं। और मैं वीर को कह रही थी बेटा गेम खेल रहे हो आ जाओ, पहले नाश्ता कर लो, सो के उठा था। तो फिर वीर थोड़ा सा ऐसा ही है भाई, थोड़ा सा ये छोटा है ना तो ज़िद्दी है, तो पहले कह रहा मम्मी नाश्ता करूँगा उसके बाद मैं नहाऊँगा। और जी मैंने बच्चों को बोला था कि अपने पापा जी को कॉल कर दो, राजीव जी हैं नहीं, तो मैंने कहा चलो मैं पराठे बना रही हूँ इतना बेटा आप कॉल कर दो कि आते टाइम ना चिप्स ले आएंगे, मैं चाय बनाऊंगी, तो खाली चाय नहीं पीते हैं, तेजाब बन जाता है इस वजह से। तो वो बगैर नमक वाले जो व्रत के लिए आते हैं ना वो वाले चिप्स मंगवा रही थी। तो पता है क्या कह रहे थे, तो वीर को बोल रहे थे बेटा आपको पता है आपकी मम्मी खाने के लिए व्रत करती है, चटोरी है ना, तो व्रत इसीलिए करती है और फ़ोन पर फिर ऑर्डर दे देती है। आप एक बात बताओ, क्या खाने के लिए व्रत होते हैं? देखो नवरात्रि हैं, मैं पूरे नौ दिन व्रती रहूँगी है ना, अपने घर की, अपने बच्चों के लिए, पति के लिए, भाई मैया रानी पे आशीर्वाद ले रही हूँ। और कोई नहीं कहने दो, देखो खाऊंगी तो मैं जब भी, और खा के अगर सुनूंगी तो कम असर होगा, <laughs> बिना खाए सुनूंगी तो ज़्यादा असर होगा, है ना। तो कोई नहीं, मेरे पे इन बातों का असर नहीं होता। तो जी ये मैंने बना दिए हैं पराठे, बना कर फिर मैं आ गई थी पीछे, और ढेर सारे कपड़े हैं तो कपड़ों को चला देती हूँ मतलब मशीन में। तो पहले लगा देती हूँ पानी की बाल्टी, है ना। और जी पानी चलता रहेगा इतने इसमें थोड़ा सा निरमा डाल देती हूँ, और थोड़ा सा पानी दो बाल्टी इसमें पहले रखा था, मतलब डला हुआ था, तो इसको चला दूँगी, उसमें मिक्स हो जाएगा सारा निरमा। और ये मैं हल्के वाले अब कपड़े डाल देती हूँ। और मैंने कंघी करी नहीं है, आपको बताऊँ, देखो साड़ी पहन ली है आज मैंने, सुबह से कंघी नहीं करी है, क्योंकि साड़ी पहन के ठाकुर जी को नवा के और पूजा वूजा कर ली, लेकिन कंघी नहीं करी। सिर धोया था कल, आज नहीं धोया। वीर को कल स्कूल जाना है तो इसकी ड्रेस नहीं धुली है, फिर वीर बीच में ही ड्रेस लिया आया था, मम्मी मेरी ड्रेस रह गई है तो कल रिजल्ट आएगा तो इसको जाना है ना, तो इसलिए मैंने कि चलो याद आ गई, नहीं तो कल फिर घर के ही कपड़े पहन कर जाने पड़ते। और मैं यहाँ मशीन चलाते चलाते अपना भाई कंघी भी कर लेती हूँ।
और पीछे कर रही हूँ या फिर आगे जाके करती हूँ, शीशा आगे भी लगा हुआ है तो बाल फिर पूरे घर में नहीं फैलते हैं ना। किचन से तो बहुत दूर ही मैं कंघी करती हूँ। और मैंने बना लिया है जूड़ा। जूड़े में ना मैं मतलब ये है कि परेशान नहीं होती, खुले बाल कम पसंद है। देखो मेरे बाल धोने के बाद ना जूड़ा अच्छे से रुक नहीं पाता है, कितना भी टाइट बना लूँ। अब मैंने दोबारा और टाइट बनाया, देखो आप कैसा लग रहा है। तो सिर धोने के बाद ना थोड़े सिल्की बाल हो जाते हैं तो जूड़ा डट नहीं नहीं है मतलब। तो फिर मैं अपना आ गई थी, ये शाम की सब्ज़ी की तैयारी कर रही हूँ। थोड़ा सा टाइम मिल गया था, मशीन में कपड़े चलते रहेंगे, इतना मैंने सोचा कुछ खा लेती हूँ, खाया भी नहीं है। तो मैंने लिया है गुड़ और एक कटोरी दही की, और जी ये बीन्स की फली ली है आलू के साथ। शाम के मतलब काट के अभी से रख दूँगी इनको, फिर बाद में शाम को बनानी रह जाएँगे। और जी अब ये मैं शाम की तैयारी कर रही हूँ। तो बच्चों के लिए मैंने बीन्स की फली बनाई है आलू के साथ और रोटियाँ बना रही हूँ। और अपने लिए क्या बनाऊँगी आज, है ना, वही सोच रही हूँ। तो देखते हैं जी, पहले बच्चों को खिला देती हूँ, फिर किचन साफ़ करके अपने लिए भी बनाऊँगी। पहले किचन साफ़ करनी पड़ती है, मेरी किचन दिन में ना इतनी बार साफ़ होती है, बहुत ज़्यादा बार। तो ये आ जाओ आप भी खाना खा लो गरम गरम, मैं बच्चों को भी दे देती हूँ। और फिर मैं लगी थी अपने लिए बनाने कुट्टू का आटा, मैं डाल रही हूँ इसमें। और जी ये बारीक बारीक काट रही हूँ हरी मिर्च। कल मैंने आलू उबाले थे तो सोचा आज चलो कुट्टू की पकौड़ी खा लेती हूँ, नहीं तो रात को नींद नहीं आएगी। और थोड़ा सा इसमें पनीर डाल रही हूँ। क्या आप फास्ट में पनीर खाते हो बताना कमेंट करके मेरे को। मैं तो खा लेती हूँ, पनीर तो दूध से बनता है ना, तो मेरा तो वैसे भी घर का बना हुआ है, बाहर से नहीं आया है, घर से ही बनाती हूँ मैं, दूसरे तीसरे दिन बना ही लेती हूँ, आपके साथ भी शेयर करती हूँ जब। और ये मैंने इसमें डाल लिया सेंधा नमक और हरी मिर्च डाली थी, थोड़ा सा पनीर डाला था और अच्छे से इसको फेंट लेते हैं। और ये आलू उबाले थे तो ये मैंने छील कर रख लिए हैं और अब इनके कर लिए हैं टुकड़े। तो टुकड़ों में करके ना ज़्यादा बड़े टुकड़े करने ना ज़्यादा छोटे, और थोड़ा नमक मिर्च तीखा कर लेना है क्योंकि आलू में नमक मिर्च नहीं है ना। और जी मैंने लिया है देसी घी, आप क्या यूज़ करते हो? मैं व्रत में घी यूज़ करती हूँ, आप क्या खाते हो? देखो कोई वैसे तिल का तेल भी खाता है ना, सब अलग है अपना, कोई कुछ भी खाता है भाई। लेकिन मैं अब ये लग गई थी यहाँ पे पकौड़ी तलने, तो ऐसे मैं हाथ से ही तल रही हूँ। इसमें आलू मैंने सारे एकदम मिक्स कर लिए थे। और देखो कैसी पकौड़ी बन रही है कुट्टू की। तो ये लास्ट है और बस बन गई है। और ढेर सारी बनाई है क्योंकि मैं बनाती हूँ अपने लिए, लेकिन सब खाते हैं तो मैं उसी के अकॉर्डिंग बनाती हूँ।
थोड़ी सी ज़्यादा सी बनाती हूँ, बच्चे देखो ले ही लेते हैं, खाना खा लिया फिर भी। और फिर मैंने ये चढ़ा दी थी चाय, तो पत्ती डाल देती हूँ, चीनी डाल दी पहले। और देखो बर्तन भी साफ़ कर दिए हैं, जो बच्चों ने खाना खाया तो किचन भी क्लीन कर दी है। और अब डाल देती हूँ अदरक, तो इतना मेरी चाय बनती रहेगी। इतना मैं ये दूध छान लेती हूँ, जो दूध शाम के टाइम आया था इसको गर्म कर दूँगी, थोड़ा लेट करूँगी अभी तो, लेकिन डिब्बी साफ रखती हूँ टाइम टू टाइम। और जी बर्तन लगाने लगी थी, अभी इतना मंदी गैस पे मेरी चाय खदकेगी और फिर इतना बर्तन लगाऊंगी और जाऊंगी फिर पूजा करने। ठाकुर जी के लिए अभी प्लेट लगा ली है, तो चलते हैं मंदिर में भाई, कान्हा जी का भोग लगा के और पूजा करके। और जी अब ये मैं आ गई थी मंदिर में, तो पूजा कर रही हूँ यहाँ पे।
तो आ जाओ जी, चाय और कुट्टू की पकौड़ी है तैयार। और भाई किस किस को कुट्टू की पकौड़ी पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताइयो, है ना। तो भूख भी लग रही है क्योंकि मैं एक टाइम खाती हूँ फास्ट में, सुबह से कुछ खाया नहीं है तो शाम को ही खा रही हूँ। तो व्लॉग का भी यहीं पे एंड करूँगी। व्लॉग कैसा लगा आपको ये भी बताना और लाइक कर दियो और जी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करा करो। और चैनल पर जो नई है चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस जरूर कर लियो जी, ठीक है। तो आज के लिए तो इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। राम राम जी सभी को, बाय बाय, टाटा, शुभ रात्रि, जय माता दी।